Dev Uthani ekadashi का व्रत करना जितना महत्वपूर्ण है, उतना ही महत्वपूर्ण है व्रत को खोलना। व्रत को पारण कहा जाता है खोलने की प्रक्रिया के लिए, सरलतम तरीके से कहें तो। तो यह क्या समय रहेगा, क्या खाकर आपको व्रत खोलना है, हरिवासर का समय, द्वादशी तिथि इत्यादि संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में है। ध्यान से सुनिएगा, अंत तक बने रहिएगा। इस वर्ष हम सभी बारह तारीख को व्रत कर रहे हैं तो एकादशी व्रत का नियम होता है कि पूरी रात्रि और पूरे दिन व्रत किया जाता है और दूसरे दिन द्वादशी तिथि में हम सभी अपने व्रत को खोलते हैं, तभी हमारा व्रत परिपूर्ण होता है। ऐसे में आप सभी कभी भी भूल से रात्रि को व्रत ना खोलें, आप फलाहार इत्यादि कर कर आप भगवान जी का जागरण कर सकते हैं, हरि चिंतन कर सकते हैं और दूसरे दिन अर्थात तेरह तारीख को आप व्रत खोलें। व्रत खोलने की क्या प्रक्रिया है ध्यान से सुनिएगा। ब्रह्म मुहूर्त में गंगा जल मिश्रित जल से स्नान करें, तुलसी माँ का जल्दी पूजन करें, तुलसी में जल चढ़ाएं। द्वादशी के दिन यह कार्य जरूर करना चाहिए। साथ ही तुलसी माँ को भोग लगाकर, सात परिक्रमा लगाकर दीपदान करें। कार्तिक महीने का महत्व इत्यादि सुनते हैं तो वह सुने। सूर्य भगवान को जल चढ़ाने के बाद निरंतर ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामंत्र का जाप करें। तत्पश्चात आप सभी अपने घर के मंदिर में जो विधि विधान से पूजन होता है वह करें। दीपदान की प्रक्रिया जो रहती है वह करें। उसके बाद साफ सुथरा आपको स्वच्छ भोजन बनाना चाहिए। हमेशा द्वादशी तिथि में चावल खाना चाहिए, ऐसी मान्यता है। चावल आप खीर स्वरूप में बना सकते हैं या आपकी इच्छा है किसी भी स्वरूप में चावल का भोग श्री नारायण को समर्पित करें। और आप सभी गौ माता के लिए आवश्यक रूप से उसका एक हिस्सा निकालिएगा। और आप सभी को एकादशी व्रत के दिन या द्वादशी के दिन आवश्यक रूप से किसी मंदिर प्रांगण में अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार वस्त्र का दान, अन्न का दान और अपनी सामर्थ्य अनुसार सभी चीज़ें, सर्दियाँ आने वाली है, गर्म वस्तुओं का आपको दान करना चाहिए। उसके बाद ही अपने व्रत को खोलना चाहिए। भगवान से भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। सभी के चरण स्पर्श कर कर अपने व्रत को खोलिएगा। अब व्रत पारण का क्या समय रहेगा? बारह तारीख को व्रत पूर्ण हो जाने के बाद द्वादशी तिथि के दिन तेरह तारीख को सुबह छः बजकर बयालीस मिनट से सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट के आसपास आप सभी व्रत खोल लीजिएगा। थोड़ा सा ही सही कुछ दान करें, चाहे तो ब्राह्मण देवता को भोजन कराएं। तो तेरह नवंबर को सुबह छः बजकर बयालीस मिनट से आठ बजकर इक्यावन मिनट के बाद के मध्य में आप सभी व्रत खोलिएगा। हमेशा सूर्य उदित हो जाए तभी अपने व्रत को खोलना शुभ और श्रेष्ठ माना जाता है। तो यह तो समय हो गया। अब आप सभी एकादशी अगर इस दिन पूजन पाठन कर रहे हैं तो आप सभी को अभिजीत मुहूर्त जो कि सबसे अच्छा समय है, इस समय किसी नए कार्य की शुरुआत करते हैं तो बहुत शुभ माना जाता है। सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से यह दोपहर में बारह बजकर बत्तीस मिनट के आसपास हो रहा है।
द्वादशी तिथि समापन होगी दोपहर में एक बजकर एक मिनट के आसपास। तो आप सभी को इस तरह से पूर्ण रूप से अपने व्रत के नियम का पालन करना है। द्वादशी तिथि के दिन अगर तुलसी विवाह कर रहे हैं या आप सभी सुबह या शाम तुलसी पूजन करना चाहते हैं तो सुबह आप कभी भी कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। शाम को भी बहुत अच्छा समय बन रहा है तो दोनों समय में से कभी भी आप कर सकते हैं। अब आप सभी को जो है इस दिन क्या खाकर व्रत खोलना चाहिए, जो भगवान जी को आपने भोग लगा रखा है उसी को आपको थोड़ा सा ग्रहण करना चाहिए, अर्थात हमेशा मीठा खाकर ही व्रत खोलना शुभ माना जाता है।
तो तो इस तरह से यह संपूर्ण श्रेष्ठ जानकारी थी। आशा है, उम्मीद है वीडियो आपके लिए उपयोगी रहा होगा। राधे राधे।